हाँ जी, नमस्कार फ्रेंड्स, सुथार एजुकेटर के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरा नाम है विक्रम सुथार। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, आज का जो बड़ा सवाल है वो है जी cet ki teyari kaise kare। देखिए, ये जो मेरा मेन फोकस है ये cet पर नहीं है, ये हर तरह के एग्ज़ाम पर है। कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, अगर आप मेरी इस स्ट्रेटजी को फॉलो करोगे तो आप उसे बड़ी ही आसानी से निकाल सकते हो, किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हो। अब ये स्ट्रेटजी क्या रहेगी? ये स्ट्रेटजी रहेगी जीरो से हायर लेवल तक, जीरो से हायर लेवल तक हमें पहुंचना है, तो उसके ऊपर सारी स्ट्रेटजी रहेगी। स्टार्टिंग से लेके एंड तक वीडियो को ज़रूर देखें। अगर आप कंप्लीट वीडियो देखेंगे तभी आपको नॉलेज हो पाएगी कि किस तरह से हमें तैयारी जो है वो करनी है। सबसे पहले कोई भी एग्ज़ाम जो है, हरियाणा का हो चाहे सेंटर का हो, उसके लिए हमें सबसे पहले तो सब्जेक्ट की नॉलेज होनी चाहिए कि टोटल सब्जेक्ट जो हैं वो कौन से कौन से आने वाले हैं। तो अब इन सब्जेक्ट्स के ऊपर हम डिस्कशन कर लेते हैं। सबसे पहला सब्जेक्ट कंप्यूटर आता है जी, दूसरा सब्जेक्ट हिंदी आता है, तीसरा इंग्लिश, चौथा पॉलिटी, पांचवा हिस्ट्री, छठा जियोग्राफी, सातवां साइंस, आठवां इकोनॉमिक्स, नौवां एग्रीकल्चर, दसवां एनिमल हस्बेंड्री, ग्यारहवां एनवायरनमेंट, बारहवां करंट अफेयर्स, तेरहवां स्टैटिक जीके, फोर्टीन्थ अगर हरियाणा का है तो हरियाणा जीके, और फिफ्टींथ मैथ्स, सिक्सटीन्थ रीजनिंग। तो इतने टोटल सब्जेक्ट्स मोस्टली पूछे जाते हैं पेपर में, सिक्सटीन सब्जेक्ट्स। अब इन सब पर हमें पूरी की पूरी पकड़ जो है वो बनानी पड़ेगी। अगर इन सभी सब्जेक्ट्स पर पकड़ होगी तभी आप हरियाणा के और सेंटर के जो एग्ज़ाम हैं उन्हें आसानी से क्लियर कर पाओगे। ठीक है, अब सभी सब्जेक्ट्स को पढ़ना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल रहता है, तो इन सब्जेक्ट्स को पढ़ें कैसे? देखिए, पढ़ने का तरीका क्या होता है। सबसे पहली पॉइंट देखिए, daily one topic for each subject. Her subject के लिए एक टॉपिक हमें करना है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको समझा देता हूं कि किस तरीके से पढ़ना है। जैसे अगर मैं हिंदी की बात करूं तो हिंदी के मैंने पहले पाँच, पहले दिन में पांच मुहावरे कर लिए याद। इंग्लिश के भी मैंने क्या किए, पांच प्रोवर्ब याद कर लिए, एंटोनियम सिनोनियम याद कर लिए पांच, या फिर दो ही कर लेते हैं, पांच एंटोनियम सिनोनियम कर लिए।
और दो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन कर लिए। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आ गए। और कॉमन एरर इंग्लिश में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो कॉमन एरर के लिए मैं एक पूरा का पूरा टॉपिक सजेस्ट करता हूँ। जैसे नाउन मैंने उठा लिया तो नाउन के बारे में कुछ रूल्स हैं, तो इनमें से तीन या चार रूल मैंने डेली के याद करने हैं। तो जब ये कंप्लीट हो जाएगा तब इसके ऊपर प्रैक्टिस भी मुझे करनी होगी, ठीक है। तो हिंदी के मैंने पांच मुहावरे याद कर लिए, इंग्लिश के मैंने पांच प्रोवर्ब, दो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, दो एंटोनियम सिनोनियम, दो जो मुहावरे होते हैं इंग्लिश के वो, और कॉमन एरर के अंदर नाउन के तीन या चार मैंने कर लिए। ये फर्स्ट डे का रहा शेड्यूल। मैथ के अंदर जैसे मेरा सब्जेक्ट कोई भी रहा तो मैंने क्वाड्रेटिक इक्वेशन उठा ली, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का थोड़ा बहुत कर लिया, ठीक है। चलिए रीजनिंग का मैंने एक टॉपिक उठाया, सब जो हमारा सिलेबस है उसमें से जैसे मैंने क्लॉक कर लिया तो क्लॉक का जितना हो पाता है उतना मैंने कर लिया, ठीक है। अब बात करते हैं हम, चलिए एनिमल हस्बेंड्री की। एनिमल हस्बेंड्री के अंदर मैंने एक टॉपिक उठा लिया, कौन सा? बुफेलो। बुफेलो की कौन सी प्रजातियां हैं, सबसे बड़ी कौन सी है, सबसे छोटी कौन सी है, और कौन से स्टेट में सबसे ज़्यादा जो बुफेलो पाई जाती हैं या कहाँ सबसे ज़्यादा बुफेलो पाई जाती हैं, इस तरह के क्वेश्चन जो हैं वो टोटली बुफेलो के ऊपर जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो मैंने डिस्कशन कर लिए। मान लो आज के दिन पे ये एनिमल हस्बेंड्री का भी हो गया। एनवायरनमेंट के अंदर जैसे ही हमें चले, एनवायरनमेंट के अंदर हमने पढ़ा नाइट्रोजन फिक्सेशन, नाइट्रोजन फिक्सेशन ये मैंने बना लिया। नाइट्रोजन फिक्सेशन के बारे में कंप्लीट जानकारी मैंने पढ़ ली। चलिए अब बात कर लेते हैं साइंस की। अगर मैं साइंस की बात करूं तो साइंस के लिए मैंने एक टॉपिक उठा लिया विटामिन्स, ठीक है। पॉलिटी के अंदर मैंने एक टॉपिक उठा लिया प्रेसिडेंट। हिस्ट्री के अंदर मैंने टॉपिक उठा लिया अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। इकोनॉमिक्स के अंदर मैंने टॉपिक उठा लिया जीडीपी, ठीक है। इस तरह करके जितने भी सोलह सब्जेक्ट हैं उनके सोलह टॉपिक पर डे मुझे करने हैं। अब ये सोलह टॉपिक किसी तरीके से हो सकते हैं। आप हर रोज़ सुबह उठकर सबसे पहले यही आप बनाओगे भी सोलह सब्जेक्ट के कौन सा कौन सा टॉपिक आज मुझे करना है, ठीक है। ये तो हो गया आप खुद करें तो। अब बात करता हूं मेरी, मैं क्या करूंगा इसमें से हर रोज़ आपको थ्योरी, थ्योरी जो है वो 10 मिनट के लेक्चर में 10 से 15 मिनट का लेक्चर जो है एक एक टॉपिक के ऊपर आपको प्रोवाइड कर देंगे हम, आप वो थ्योरी लेक्चर देख सकते हैं। और उनके ऊपर जो एम सी क्यूज़ होंगे, जो उनके ऊपर एम सी क्यूज़ होंगे जो पी डी एफ फॉर्म में होंगे, वो आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। पर एम सी क्यूज़ के लिए हमें तैयारी करने में काफ़ी ज़्यादा समय लगता है और काफ़ी मेहनत लगती है, तो इसके लिए सिर्फ आपको तीस रुपीज़ पर मंथ देने होंगे। और इस तीस रुपीज़ में आपको डेली हर रोज़ कौन से कौन से टॉपिक करने हैं उसकी भी टाइम टेबल आपको मिलेगा, उनके ऊपर एम सी क्यूज़ भी मिलेंगे, पी डी एफ फॉर्म में मिलेंगे और वो पी डी एफ जो है प्रोटेक्टेड होगी, ये बात आप ध्यान रखें। और कहाँ टेलीग्राम पे अगर आपने ये ज्वाइन करना है तो आप तीस रुपये भेज सकते हैं। उसका जो गूगल पे का जो है वो मैं आपको नंबर दे दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, और उसका screenshot आप मुझे व्हाट्सएप कर देंगे, मैं साथ ही साथ आपको उसे टेलीग्राम चैनल के ऊपर भेज दिया करूंगा जो प्रोटेक्टेड पीडीएफ होगी उस तरह की। ठीक है, ये तो बात होगी सारी। अगर हम इस तरह से हर रोज़ एक एक टॉपिक करते हैं। दूसरी बात, अगर जो ये तीस रुपये मुझे पे करेंगे उसको आप एक वीक एंड के ऊपर एक पूरा का पूरा सैम्पल पेपर मिलेगा जिसके अंदर जितने टॉपिक कवर हुए हैं उनके क्वेश्चन होंगे, पूरा कंप्लीट। ठीक है, ये बात तो होगी daily one topic for each subject की। नेक्स्ट बात करते हैं हम वीकेंड टेस्ट की। वीकेंड टेस्ट के बारे में भी मैंने आपको बता दिया है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं M C Qs practice. M C Qs के बारे में मैंने बता दिया आपको, हर टॉपिक पर एम सी क्यूज़ जो है वो पी डी एफ फॉर्म में मिल जाएंगे और उसकी थ्योरी जो है वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मेरे चैनल पर आपको प्रोवाइड की जाएगी। और कल कौन से कौन से लेक्चर जो है वो आपको अपलोड कराए जाएंगे उसके ऊपर मैं एक जो मेरा कम्युनिटी है उसके अंदर अभी डाल दूंगा, एक पोस्ट डाल दूंगा अभी कल कौन से कौन से टॉपिक जो है वो पढ़ाए जाएंगे और उनके ऊपर एम सी क्यूज़ कौन से आपको मिलने वाले हैं। सिर्फ आपको दस से पंद्रह मिनट खर्च करने हैं एक टॉपिक के ऊपर, आपको थ्योरी पूरी हो जाएगी और उसके एम सी क्यूज़ जब आपको प्रैक्टिस करने हैं तो वो आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। चलिए नेक्स्ट पॉइंट और देख लेते हैं। प्रैक्टिस नोट, प्रिसाइज नोट्स, माफ़ कीजिएगा, प्रिसाइज नोट्स। प्रिसाइज नोट्स का क्या मतलब है? प्रिसाइज नोट्स मतलब अगर एक टॉपिक है तो आपके पास उसके ऊपर पॉइंट वाइज नोट्स होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप एक बुक पढ़ते रह गए और वो टॉपिक ही बहुत बड़ा है, एडवांस है। तो जो पेपर में पूछे जाते हैं टू, टू the point, केवल उनके आपके पास नोट्स होने चाहिए ताकि आप वही टॉपिक पढ़ के जाएं और आप आसानी से सिक्योर कर लें मार्क्स जितने बनते हैं आपके। ठीक है, डेली करंट अफेयर का भी आपको मिल जाया करेगा। डेली करंट अफेयर की वीडियो जो है वो मैं अपलोड कर दिया करूँगा जब भी मुझे टाइम लगेगा, क्योंकि कभी सात बज जाते हैं, कभी आठ बज जाते हैं, वो समय लग जाता है कई बार।
अभी थोड़ा स्टूडियो बनाने में मुझे टाइम लग रहा है, जैसे ही पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो मैं आपको डेली टाइम सर दे दिया करूँगा। कभी सात और आठ के बीच में लगभग मैं डाल ही देता हूँ। और टेलीग्राम जो मेरा लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वो ज़रूर आप ज्वाइन कर लें। ठीक है, प्रिसाइज नोट्स की बात हो गई। उसके बाद में देखिए प्रैक्टिस मॉक्स, जो मॉक टेस्ट आपको प्रोवाइड करा जाएगा वो फ्री ऑफ कॉस्ट होगा वीक एंड के ऊपर। एक वीकेंड के ऊपर एक मॉक टेस्ट आपको दिया जाएगा, वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगा और वो उन्हीं टॉपिक में से आएगा जो आपको करवाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं स्पीड एंड एक्यूरेसी। आपको स्पीड एंड एक्यूरेसी बनानी है तो वो कैसे बनाएंगे, जैसे ही आप जल्दी जल्दी प्रैक्टिस करोगे आपकी स्पीड एंड एक्यूरेसी भी बन जाएगी। ये डेली प्रैक्टिस के ऊपर होता है। आप ऐसे नहीं भी संडे है आज, आज मैं खेल के आ रहा हूँ ये वो नहीं, आप केवल जो आपने टाइम टेबल बनाया है, जो आपने लिस्ट बनाई है, जो जो टॉपिक आपको करने हैं वो टॉपिक आपको डेली के करने ही करने हैं, चाहे उसमें कितना ही टाइम लगे। तीन से चार घंटे मैक्सिमम आपको लगेंगे तो वो आप कर सकते हैं। तीन से चार घंटे निकालना कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप तीन से चार घंटे डेली निकालोगे तो मैं आपको शर्त लगा के कह सकता हूँ तो within six months, within six months आप कोई भी एग्ज़ाम को क्रैक करने में सफल हो जाएंगे। मैं ये गारंटी दे सकता हूँ आप प्री तो बिल्कुल निकाल ही दोगे। और जैसे cet की बात है तो cet के अंदर आपको सिर्फ टॉप फाइव थाउजेंड के अंदर अगर आते हैं तो डी ग्रुप तो आपकी कन्फर्म ही हो जाएगी। ये बात आप जान के रख लीजिए, ठीक है। चलिए ये सारी बात तो हो गई। अब आपको मैं डेली जो प्रैक्टिस करना है, डेली जो प्रैक्टिस आपको करनी है, कौन से कौन से टॉपिक आपको करने हैं, उसके लिए आपको मेरी कम्युनिटी के अंदर मिल जाएगा भी आपको हर रोज़ कौन से टॉपिक पढ़ने हैं। कम्युनिटी के अंदर मैं आपको टॉपिक वाइज जो है बता दिया करूँगा और जितने टॉपिक की मेरे से वीडियो बनेंगी वो मैं वीडियोस जो भी है वो भी अपलोड कर दिया करूँगा। हाँ, अगर आप मेरे को मेरी वीडियो जो है पसंद आपको आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और इस वीडियो को जल्दी से जल्दी जो भी तैयारी कर रहे हैं, जो भी आपके भाई बंधु हैं उन तक शेयर करें, ताकि उन्हें भी पता लग सकता है कि लगे कि कैसी स्ट्रेटजी रहेगी और उस स्ट्रेटजी से हम जो है cet को या किसी और एग्ज़ाम की जो तैयारी कर रहे हैं उनको आसानी से निकाल सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।